हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका फार्मासिस्ट दानिश और आज हम जानेंगे montair LC tablet के बारे में, जानेंगे इसके कंपोजिशन के बारे में, इसके यूजेस के बारे में, इस कंपोजिशन के डिफरेंट ब्रांड्स के बारे में, इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में, यानी कि ये किस तरह से वर्क करती है, इसकी डोसेज के बारे में, montair LC tablet को यूज़ करने से हमें क्या side effects हो सकते हैं, इसको यूज़ करते समय हमें किन किन बातों की सावधानियाँ रखनी चाहिए और montair LC tablet की ड्रग इंटरेक्शन के बारे में। ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें और प्लीज़ मेरे चैनल creative healthcare को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करें। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, montair LC tablet ये सिप्ला कंपनी की मेडिसिन है। बात करें इसके कंपोजिशन की तो इसमें montelukast टेन एम जी और Levocetirizine फाइव एम जी होता है। बात करें montair LC tablet के यूजेस की तो इसको एलर्जिक राइनाइटिस में यूज़ करते हैं, जिसको कि है फीवर भी बोलते हैं। इसमें कुछ सिम्टम्स आते हैं जैसे कि आँख से नाक से पानी आना, गले में ख़राश का होना, छींक आना, congestion होना, नाक का बंद होना। ये हमारी बॉडी का एक एलर्जिक रिस्पॉन्स होता है किसी एलर्जेंस के अगेंस्ट, जैसे कि पोलन ग्रेन्स होते हैं जिनको परागकण बोलते हैं, धूल, डस्ट, या घर में हम जो जानवर पालते हैं जैसे डॉग या कैट, तो उसके जो हेयर्स होते हैं या किसी फूड की वजह से जो एलर्जी होती है, तो उसके अगेंस्ट ये बॉडी का एलर्जिक रिस्पॉन्स होता है। इसके अलावा montair LC tablet को allergic skin condition में भी यूज़ करते हैं। इसमें स्किन पर रेड पैचेस बन जाते हैं, इचिंग होती है, इन्फ्लामेशन भी हो जाता है, सूजन भी आ जाती है। इसके अलावा montair LC tablet को ब्रोंकियल अस्थमा में भी यूज़ करते हैं। ब्रोंकियल अस्थमा में एयरवेज यानी कि जिनको कि ब्रोंकियल स्मूथ मसल्स बोलते हैं, उनमें सूजन आ जाती है, वो नैरो हो जाती हैं, उनमें काफ़ी म्यूकस फिल हो जाता है, जिसकी वजह से कफ होती है, कफ में म्यूकस आता है, चेस्ट में पेन रहता है और टाइटनेस भी रहती है। तो montair LC tablet को अस्थमा के ट्रीटमेंट में दूसरी एंटी अस्थमेटिक ड्रग्स के साथ अस्थमा के प्रोफाइलेक्सिस में और प्रिवेंशन में यूज़ किया जाता है। इसके अलावा montair LC tablet को सीजनल एलर्जी में, जैसे कि कॉमन कोल्ड में भी यूज़ किया जाता है, जिसको हम सर्दी ज़ुकाम बोलते हैं। अब बात करें montelukast और Levocetirizine कम्बिनेशन के डिफरेंट ब्रांड्स की, तो ये मोंटीमैक एल के नाम से आता है जो मैक्लोइड कंपनी का है, जायज़ल एम के नाम से आता है जो डॉक्टर रेड्डी कंपनी का है, लिकोप एम के नाम से आता है जो मैनकाइंड कंपनी का है, और montek lc के नाम से आता है जो कि सन फार्मा कंपनी का है। इसके अलावा इसके और भी काफ़ी ब्रांड्स मार्केट में अवेलेबल हैं। अब बात करें montair LC tablet के मोड ऑफ एक्शन की, यानी कि ये किस तरह से वर्क करती है, तो Montair LC tablet में जो Levocetirizine ड्रग होती है, ये एक एंटीहिस्टामिनिक ड्रग होती है। ये histamine के एक्शन को ब्लॉक करती है। ये histamine बॉडी में एलर्जिक रिएक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो जब Levocetirizine histamine के एक्शन को ब्लॉक करती है तो एलर्जिक जो रिएक्शंस होती हैं उनमें काफ़ी रिलीफ मिलता है। अब बात करें montelukast की, तो montelukast leukotriene receptor antagonist drug होती है। ये leukotriene के एक्शन को ब्लॉक करती है, जिससे कि inflammation में यानी कि सूजन में आराम मिलता है और जो स्मूथ मसल्स होती हैं वो रिलैक्स होती हैं। तो montair lc इस तरह से वर्क करती है। अब बात करें montair LC tablet के dosage की, तो इसकी जो जनरली डोज होती है वो ओडी होती है, उसे रात को सोते समय एक बार लिया जाता है। अब बात करें montair LC tablet से क्या क्या side effects हो सकते हैं, तो montair LC tablet से कुछ side effects आ सकते हैं, जैसे डिजीनेस का होना यानी कि चक्कर घुमेर का होना, हेडेक सिर में दर्द होना, ड्राई माउथ होना यानी कि मुंह में खुश्की आना, इसके अलावा गले में inflammation का होना, पेट में दर्द होना या नोसिया और वोमिटिंग का होना। अगर इस तरह के सिम्टम्स आते हैं तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। अब बात करें montair LC tablet की कुछ प्रिकॉशंस की, कुछ वार्निंग्स की, तो ये मेडिसिन अल्कोहल के साथ अनसेफ होती है और अगर इस मेडिसिन को यूज़ करने से आपको चक्कर या घुमेर आ रहे हैं तो कोई भी मोटर व्हीकल या कोई भी हैवी मशीन ऑपरेट ना करें। प्रेगनेंसी के टाइम पर और लैक्टेटिंग मदर में ये इस ड्रग को यूज़ करने से पहले डॉक्टर से एक बार कंसल्ट करें और किडनी, लीवर, हार्ट की डिसीज़ में डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही इस मेडिसिन को यूज़ करें। गैलेक्टोज इंटॉलरेंस, फिनाइल कीटोन यूरिया और एक्यूट अस्थमा अटैक्स में ये मेडिसिन कॉन्ट्राइंडिकेटेड होती है और एपिलेप्सी में और प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेसिया में इस मेडिसिन को डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद यूज़ करें। और अगर आप एलर्जिक हैं montelukast या Levocetirizine ड्रग को लेकर तो इस कंडीशन में ये ड्रग कॉन्ट्राइंडिकेटेड होती है। अब बात करें montair LC tablet की ड्रग इंटरेक्शन के बारे में, तो ये मेडिसिन कुछ ड्रग से इंटरेक्ट भी करती है, जैसे gemfibrozil, phenytoin, phenobarbital, theophylline, rifampicin, ritonavir. तो अगर आप इनमें से कोई भी ड्रग यूज़ कर रहे हैं तो इस ड्रग के बारे में अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही।